वायनाड भूस्खलन में मौतों का आंकड़ा फिर बढ़ गया है। राज्य सरकार के अनुसार अब तक तिरानवे लोगों के शव बरामद किए जा चुके हैं और 128 लोगों का अलग अलग अस्पतालों में इलाज जारी है। वहीं सैकड़ों लोगों के फंसे होने की आशंका है। स्थानीय आपदा मोचन बल के जवान राहत और बचाव कार्य चला रहे हैं। बारिश के कारण कठिन चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। मौतों का आंकड़ा अभी और बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। गुमराह कर शादी करने और अनुसूचित जाति व जनजाति के धर्म परिवर्तन कराने के मामलों में आरोपी को अब आजीवन कारावास की सजा दी जाएगी। यूपी विधानसभा में उप्र विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध विधेयक को मंजूरी दे दी गई है। विधानमंडल सत्र के दूसरे दिन विधेयक को मंजूरी दे दी गई है। प्रदेश सरकार ने इससे पहले विधानसभा में धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध विधेयक 2021 पारित किया था। इस विधेयक में एक से दस साल तक की सजा का प्रावधान था। Jammu Kashmir में बीते दिनों हुई आतंकी घटनाओं के चलते राजौरी जिले के अधिकारियों ने एक आदेश जारी किया है। राजौरी के अधिकारियों ने लोगों को रात के समय शॉल या कंबल पहनकर वन क्षेत्रों में न जाने की सलाह दी। सेना के अनुरोध पर अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट राजीव कुमार खजूरिया ने ये सलाह जारी की है। आतंकवाद विरोधी अभियानों में तेजी के बीच किसी भी अप्रिय घटना से बचने के प्रयास में राजौरी जिले के अधिकारियों ने लोगों को रात के समय शॉल और कंबल पहनकर वन क्षेत्रों में न जाने की सलाह दी। राजौरी जिले में कथित तौर पर गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि आरोपी के खिलाफ पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत केस दर्ज हुआ है। पुलिस प्रवक्ता ने कहा कि आरोपी मोहम्मद असलम उर्फ कारी को जिला मजिस्ट्रेट राजौरी के आदेश पर पीएसए के तहत हिरासत में लेकर जिला जेल में बंद किया गया है। नशे के खिलाफ चल रहे अभियान के तहत पुलिस ने जम्मू के तोफ शेरखानिया में बड़ी कार्रवाई की। तोफ शेरखानिया के महरा मोहल्ला में पुलिस ने एक नशा तस्कर की संपत्ति को अटैच कर दिया है। इस मौके पर पुलिस ने नशे का कारोबार करने वालों को कड़ा संदेश दिया और कहा कि नशा फैलाने वालों को कभी भी बख्शा नहीं जाएगा। जिला अस्पताल बांडीपुरा में डॉक्टरों की लापरवाही के कारण मरीजों को विरोध प्रदर्शन करना पड़ा, जिसके बाद अधिकारियों ने ध्यान दिया और पांच घंटे इंतजार करने के बाद उसका इलाज किया। मीडिया से बात करते हुए एक मरीज की अटेंडेंट आसिया बेगम ने कहा कि मीडिया को बुलाने के बाद अधिकारियों ने उनके मरीजों का इलाज किया, जो करीब पांच घंटे तक अस्पताल के फर्श पर पड़े रहे। इस बीच एमएस कुका ने कहा कि ओपीडी में मरीजों की भीड़ के कारण मरीज का करीब एक घंटे तक इलाज नहीं किया गया। उन्हें आश्वासन दिया कि मामले की जांच की जाएगी और अगर कोई इसमें शामिल पाया गया तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने लोकसभा में बजट पर हुई चर्चा के जवाब में कहा कि यह बजट विकसित भारत के लिए है। इसे भौगोलिक विकास के हिसाब से तैयार किया गया है। वित्त मंत्री ने कहा कि इस वित्तीय वर्ष में अड़तालीस दशमलव दो लाख करोड़ रुपए खर्च होने जा रहे हैं। भाजपा के प्रवक्ता एडवोकेट सुनील सेठी ने बजट 2024 पर पत्रकार वार्ता का आयोजन किया। इस मौके पर बजट के फायदे गिनवाए गए। सुनील सेठी ने कहा कि ये बजट आम जनमानस को ध्यान में रखकर बनाया गया है, जिसमें हर वर्ग को फायदा होगा। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को कड़ी फटकार लगाई। दरअसल अदालत ने कुछ साल पहले वन रैंक वन पेंशन योजना के अनुसार सेना से सेवानिवृत्त नियमित कैप्टनों को बकाया भुगतान करने के लिए कहा था, मगर बकाया पेंशन पर वर्षों तक कोई फैसला नहीं लेने पर शीर्ष अदालत ने केंद्र को कड़ी फटकार लगाई, साथ ही उस पर दो लाख रुपए का जुर्माना लगाया। सीबीआई द्वारा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर आरोप पत्र दायर करने के खिलाफ आम आदमी पार्टी ने जम्मू में प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने नारेबाजी कर नाराजगी जताई। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि केजरीवाल पर झूठे आरोप लगाकर उन्हें फंसाने की कोशिश की जा रही है, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जल्द से जल्द केजरीवाल को रिहा करने की मांग की। दक्षिण कश्मीर के डीआईजी जावेद इकबाल मट्टू ने आज एक पत्रकार वार्ता का आयोजन किया। इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने अनंतनाग के मटन इलाके में लगी रहस्यमयी आग पर जानकारी दी। उन्होंने कहा कि ये आग किन कारणों से लगी है, इस पर जांच की जा रही है। आग को समय रहते काबू कर लिया गया और इसमें जो भी नुकसान हुआ है उसको लेकर लोगों की जो भी मदद हो पाएगी वो की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिस ने इस संबंध में पहले ही एफआईआर दर्ज कर ली है और जांच जारी है।